आज जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो बिटकॉइन चल रहा है एक न्यू ऑल टाइम हाई पे, और जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो बिटकॉइन का प्राइस चल रहा है seventy one thousand and six ninety dollars, यानी कि बिटकॉइन ने अपना पास्ट ऑल टाइम हाई तोड़ दिया है और बिटकॉइन चला गया है यहाँ पे प्राइस डिस्कवरी रेंज में। पास्ट वीडियोस में कई बार हमने प्राइस डिस्कवरी रेंज डिस्कस करी। पिछले पूरे साल हम यहाँ पे बुल थे और काफ़ी बार हमने आपको समझाया कि यहाँ पे अगर आप बिटकॉइन का चार्ट देखते हो तो सिर्फ एक चीज़ पे आपको ध्यान देना है, जो कि है बिटकॉइन का ट्रेंड, जो कि एक अप ट्रेंड में था। और बहुत सारे लोगों ने आपको यहाँ पे पिछले एक साल में कंफ्यूज किया कि 40% की डिप आएगी, 30,000 आएगा, 20,000 आएगा, मत खरीदो। बट यहाँ पे मैंने थोड़े टाइम पहले ही आपको बता दिया था, अगर आप ये देखते हो ट्वीट दिसंबर 3 तारीख का, तो मैंने आपको बताया था कि मैंने एक वीडियो भी बनाई थी, अगर आप चैनल पे पुराने हैं वहाँ पे बोला था थर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर्स पे तब बिटकॉइन था कि यहाँ पे मैं अपने आधे स्टेबल कॉइन्स, जितना भी मेरे पास फंड था उसका आधा मैं बिटकॉइन खरीद रहा हूँ। बहुत सारे लोगों ने वहाँ पे मुझे पागल बोला, exit liquidity of Michael Saylor बोला, और बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते रहे कि नहीं ये टॉप है। बट अगर आप आज देखेंगे बिटकॉइन के प्राइस को, ये तो थर्टी सेवन के की बाइंग है, यहाँ पे बाइंग ऑर्डर ऑलरेडी है, ये ट्वीट आप देख सकते हैं 3 दिसंबर का। और यहाँ पे टोटली टोटली सिर्फ और सिर्फ कन्विक्शन से हमने काम किया था। तो कन्विक्शन रखना अपने cryptocurrency स्पेस में, जर्नी में बहुत ज़रूरी है। बार बार मैंने आपको बोला है हर वीडियो में कि अगर आपके मन के अंदर बुलरन नहीं है, अगर आप ये नहीं सोचते हो कि हम बुलरन में हैं, तो हम बुलरन में नहीं हैं। अगर आप नेगेटिव थिंकिंग रखोगे चीज़ों को लेके तो नेगेटिव रिटर्न्स आपको मिलेंगी। बट अगर आप एक छोटी सी कहावत है पॉजिटिव थिंकिंग पॉजिटिव रिजल्ट, और वो काफ़ी अच्छे तरीके से चलती है। और अब जिन लोगों का यहाँ पे टारगेट था कि वो डंप में चीज़ों को खरीदेंगे, तो अब डंप आ भी जाता है दोस्त, तो आपको बिटकॉइन मेरे प्राइस से नीचे जाता तो नहीं दिखेगा। तो आगे के लिए वीडियोस को इग्नोर मत करें, आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। यहाँ पे कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। आई होप आप बेयरिश नहीं हो, उल्टे सीधे वीडियोस देख के, उल्टी सीधी चीज़ें देख के यहाँ पे पागल नहीं हो जाओगे और सही से समझोगे कि अगले 2 साल आपके लिए कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। और जब बात करी हमने कन्विक्शन की, तो कन्विक्शन जो है वो रातों रात अमीर आपको नहीं बनाएगी। ज़्यादातर लोग यही सोचते हैं, काफ़ी सारे नए लोग भी अब मार्केट में आने वाले हैं जल्दी ही, और वो यही सोचेंगे कि बस मेरी ज़िंदगी की सारी दिक्कत ये क्रिप्टो ही ख़त्म कर देगा। अगर आप ज़िंदगी में दिक्कत में हो ना दोस्त, देखो ये कॉमन चीज़ें हैं, हो सकता है आपके साथ भी हो, मेरे साथ भी एक टाइम पे लाइफ में प्रॉब्लम थी। सो उस प्रॉब्लम को क्रिप्टो से सॉल्व करने की कोशिश मत करो, हार्डवर्क करो, काम करो, जॉब करो, पढ़ाई करो, जो भी करते हो उस पर फोकस करो, क्रिप्टो को पार्ट बनाओ अपनी लाइफ का, बट ऑल इन क्रिप्टो में मत जाओ। ये मत सोचो कि क्रिप्टो से ही लाइफ चेंजिंग गेम बनेगा, क्योंकि यहाँ पे एक बहुत लंबी जर्नी है और कन्विक्शन का गेम बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कन्विक्शन का गेम क्या है। यहाँ पे एक हमारे मेंबर हैं और एक मेंबर ने हमारे हमारे साथ ट्रेड किया रेंडर में। एवरेज कॉस्ट आ रखी है वन पॉइंट सेवन डॉलर्स और आज की डेट में रेंडर चल रहा है ट्वेल्व डॉलर पे। और यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रेड्स वन पॉइंट सेवन डॉलर भी जो कॉस्ट आई है वो कॉस्ट आई है दोस्त, क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल बार एंट्रीज और एग्जिट हमने बनाई। तो आज की वीडियो में कन्विक्शन तो आप समझ गए हो कितनी ज़रूरी है। जब कन्विक्शन से थर्टी सेवन के पे मैंने ये वीडियो बनाई थी तो बहुत ज़्यादा लोग डरे हुए थे, पर मार्केट डर की नहीं है, मार्केट है इस टाइम पे विनिंग सिचुएशन की। यहाँ पे आप विनिंग सिचुएशन बना सकते हो अगर आप एक बोलो। बहुत सारा डेटा मैं आपको आज देने वाला हूँ, जैसे कि एक कॉइन जो कि एक रियल ऑल्ट सीजन ला सकता है। कब आ सकता है वो ऑल्ट सीजन, कितना बड़ा ऑल्ट सीजन होगा, इस वीडियो में आपको पता लग जाएगा। Why this coin will shock the world, ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे लोग शॉक हो जाएंगे, पागल हो जाएंगे, कैसे बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। One event is ready to fool you, आपको बेवकूफ़ बनाया जाएगा, पर आपको ये डेटा इस इवेंट से दो तीन महीने पहले ही मैं दे रहा हूँ ताकि आपके ध्यान में रहे। और एक ब्रेकआउट कॉइन भी दूंगा आपको जो मार्च में अच्छा खासा एक ब्रेकआउट दे सकता है, पूरे समझाऊंगा ध्यान से। अगर आप ध्यान से वीडियो समझोगे, देखोगे तो आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। और अगर आप चैनल पर नए हो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ताकि अगली बार जब हम किसी कॉइन की बाइंग दे, जैसे मैंने आपको बाइंग दी थी थर्टी सेवन थाउजेंड पर बिटकॉइन की पूरे कॉन्फिडेंस से, तो वहाँ पे आप मिस ना कर जाओ। और आज की वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे वन थाउजेंड लाइक्स का। और लाइक क्यों करना चाहिए वो आप पास वीडियोस जाके देख सकते हो, पास का रिजल्ट जाके देख सकते हो और आपको पता लगेगा कि this is the best cryptocurrency YouTube channel. अभी तक आप अगर चैनल पे ही नहीं हो तो TELEGRAM पर तो जुड़े नहीं होगे। और हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, दोबारा दोबारा हर वीडियो में कर रहा हूँ पिछली दो सौ वीडियो से, कि नीचे दिए गए लिंक से ही TELEGRAM में आपको ज्वाइन होना है, क्योंकि बहुत सारे लोग स्कैम अकाउंट्स हमारे नाम के बना के बैठे हैं जो आपसे आईडीओ के नाम से पैसे मांगते हैं। आप लोग बेवकूफ़ी करके उनको पैसे भी दे रहे हैं कि रातों रात पता नहीं क्या हो जाएगा। मैं भाई आपसे हाथ जोड़ के विनती कर रहा हूँ, अगर TELEGRAM चलाना आता हो तो नीचे दिए गए लिंक से ज्वाइन करना, नहीं आता तो स्किप कर दो, मत ज्वाइन करो। पर अगर आप TELEGRAM पे ज्वाइन करोगे तो आपको पिन मैसेजेस में मिलेगी अपकमिंग कॉइन्स की लिस्ट, जहाँ पे हम ऑलरेडी काम कर रहे हैं और जितने भी आगे अपकमिंग कॉइन्स आएंगे उनकी मैं बाइंग करूँगा, आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगा। TWITTER पे फॉलो करना ज़रूरी है दोस्त, क्योंकि TWITTER पे मैं आपके साथ चार्ट्स, सेटअप्स, बहुत सारी चीज़ें शेयर करता हूँ जो आपके काफ़ी काम आ सकती हैं। बहुत सारे लोगों को बहुत सारी बार मैंने बोला है कि अगर आप TWITTER पे अकाउंट नहीं बना रहे हो तो आप अपनी रिसर्च cryptocurrency स्पेस में कर ही कैसे रहे हो, क्योंकि this is the best tool to use for research. और अगर आज अकाउंट बना रहे हो तो नीचे दिया गया है लिंक डिस्क्रिप्शन में, TWITTER पे ज्वाइन ज़रूर करना। सो, अब बात करते हैं उस कॉइन की जो यहाँ पे रियल <clears throat> मैं बोलूँगा ऑल्ट सीजन जो है वो चालू करने वाला है। तो रियल ऑल्ट सीजन चालू कैसे होगा? पहले तो अगर आप देखोगे इथीरियम को, तो Ethereum is already on four zero three zero dollars और यहाँ पे ऐसा दिख रहा है, अगर आप देखोगे चार्ट को तो क्लियरली ऐसा दिख रहा है, अगर मैं बड़े टाइम फ्रेम का चार्ट देखता हूँ कि ज़्यादा रेजिस्टेंस इथीरियम के पास बची नहीं है। अगर आप यहाँ पे एक रेजिस्टेंस मार्क करोगे, ठीक है, सो यहाँ पे अगर हम एक रेजिस्टेंस मार्क करते हैं which is this one four zero three zero dollars exactly जहाँ पे प्राइस है अभी। सो ये लास्ट रेजिस्टेंस है, इसके बाद आपको इथीरियम जाता दिखेगा विद इन फ्यू डेज और वीक्स फोर्टी सिक्स थर्टी सिक्स पे। और अगर बिटकॉइन की तरह इथीरियम ने ये भी लेवल तोड़ दिया तो यहाँ पे एक असली ऑल्ट सीजन जिसका आप इतने टाइम से वेट कर रहे हो वो लोड हो रहा है। बट यहाँ पे कंफ्यूज होने का टाइम नहीं है, पूरा पूरा आपको एक्शन लेना पड़ेगा। ऑब्वियसली बहुत सारे लोग अभी भी वेट कर रहे हैं प्रायर हाविंग फोर्टी परसेंट डंप और या फिर बोल सकते हैं हाविंग के बाद एक फोर्टी परसेंट डंप का, बट वो आता हुआ अभी फ़िलहाल चार्ट्स पे तो नहीं दिख रहा है। एंड देखो, अगर आप एक बोलो ठीक है ना। तो बुल क्या करते हैं, मैं मेरी स्ट्रैटेजी बताता हूँ आपको। तो मैं क्या करता हूँ, बुल हूँ तो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट अपनी कन्विक्शन पे लगाता हूँ, थर्टी फोर्टी परसेंट हाथ में रख लेता हूँ। अगर आप एक बियर हो, चालीस परसेंट का आपके हिसाब से डंप आने वाला है तीस हज़ार डॉलर तक, काफ़ी सारे लोग शर्त भी लगा रहे थे, गायब हैं वो। सो फोर्टी परसेंट तो मार्केट में एंट्री लो, सिक्सटी परसेंट अपनी कन्विक्शन पर रखो और चालीस परसेंट ऐसी जगह रखो अगर आप गलत हो गए तो। सो ये जो इथीरियम का सेटअप है, अब ये मैं आपको नहीं बता रहा हूँ यहाँ पे बाई करने के लिए, because it is a little late to enter in Ethereum, because हमने यहाँ पे इसको डिस्कस किया था। अगर आप देखोगे तो ये एक प्राइवेट सर्कल का स्क्रीनशॉट है, यहाँ पे मैंने बोला था, डेट आप देख सकते हो ट्वेंटी फोर्थ नवंबर को, कि इथीरियम जो है इस लेवल को तोड़ते ही, जो कि लेवल था टू वन फाइव फाइव डॉलर्स का, पागल हो जाएगा। यहाँ पे मैंने आखिरी एस आई पी अपनी इथीरियम में करी थी, वो two two seven five dollars पे करी थी, और यहाँ पे ईथ जब हमने ऐड किया था उसके बाद से हमें काफ़ी फ़ायदा हुआ है। तो यहाँ पे एक फैक्टर ये है कि इथीरियम अपने ऑल टाइम हाई के नियर है, प्राइस डिस्कवरी रेंज में जल्दी जाता दिख सकता है, एंड प्राइस डिस्कवरी में कोई चीज़ जाती है तो उसके बाद हमें नहीं आइडिया कि टॉप कहाँ पे हुआ। टॉप कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता, जैसे बॉटम कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता, बट अगर आप कन्विक्शन से काम करोगे तो आपको बहुत अच्छा फ़ायदा होता आपकी जर्नी में ज़रूर दिखेगा, ठीक है। तो एक बड़ी चीज़ जो है वो E I P four eight four four update है जो कि आने वाला है, जो कि लेयर टूज पे काम करेगा। बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन है कि यहाँ पे ये जो अपडेट आ रहा है इससे इथीरियम की गैस फीस तो कम हो ही नहीं रही, इथीरियम इज स्टिल एक्सपेंसिव। तो यहाँ पे इथीरियम काम ही नहीं कर रहा अपने आप को चीप बनाने पे। Ethereum is working with layer twos. So वो क्लियरली बोल चुके हैं इथीरियम के डेवलपर्स कि यहाँ पे लेयर टू ही स्केल करेगा इथीरियम को, वो अपनी सिक्योरिटी को अपनी प्रायोरिटी बना के चलेंगे कि उनकी जो, उनका जो नेटवर्क है वो सिक्योर रहे। एक रीज़न ये है इथीरियम की ग्रोथ का और इथीरियम के इकोसिस्टम की ग्रोथ का, जहाँ पे आपको बहुत सारे लेयर टू ब्लॉकचेन मिल जाएंगे। बट आज वीडियो के एंड में एक मैं कॉइन ज़रूर बताऊँ आपको जहाँ पे आपको एक लेयर टू ब्लॉकचेन पे पूरा पूरा ध्यान देना चाहिए, ठीक है। सो एक चीज़ ये हो गई E I P four four eight four four update, जहाँ पे लेयर टू जो है ब्लॉकचेन उनकी जो कॉस्ट ऑफ ट्रांजेक्शन है और या स्पीड है वो बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी और कॉस्ट ऐसा बोला जा रहा है कि ऑलमोस्ट ज़ीरो हो जाएगी। दूसरी चीज़ जो इथीरियम को खास बना देती है यहाँ पे, that is the Ethereum getting burn. So पहले इथीरियम क्या होता था, प्रूफ ऑफ स्टेक पे नहीं था, प्रूफ ऑफ स्टेक पे बाद में आए। पहले इथीरियम की माइनिंग होती थी और वो बंद हुई, उसके बाद प्रूफ ऑफ स्टेक पे इथीरियम आया और उसका जो सप्लाई शॉक है अभी तक मार्केट में आया नहीं है। अगर आप देखोगे तो चौबीस घंटे में बर्न रेट जो है चौबीस घंटे का वो four point two nine Ethereum burn हो रहा है। तो इथीरियम एक तरह से बोल सकते हैं इसकी सप्लाई कम होती जा रही है, कम आ रहा है मार्केट में, बर्न ज़्यादा हो रहा है। इस पर बहुत सारी वीडियोस मैंने बनाई थी जब बाईस सौ पे इथीरियम था, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे सोलाना पे सब तबका जब ध्यान था सबका, तो हमने आपको बोला था कि ठीक है सोलाना तो अच्छा है, जो लोग पुराने जुड़े हैं उनको पता है। सो बाईस सौ पे इथीरियम पे ध्यान दो, तो वहाँ पे आपने ध्यान दिया होता तो बहुत अच्छा आपको गेन मिलता, बट अभी भी लेट नहीं हुआ है, अभी भी लेट नहीं हुआ है, because the main event is yet to start. और मेन इवेंट क्या है, ठीक है, इथीरियम डिफ्लेशनरी हो गया, ये हमने बात कर ली, यानी कि जो सप्लाई मार्केट में आ रही है और जो सप्लाई कंज्यूम होती जा रही है, बर्न होती जा रही है, वो हमने बात कर ली। E I P four eight four four एक अच्छा अपग्रेड होगा टेक्नोलॉजी के लिए, वो बात कर ली। एक हमने बात कर ली कि ये प्राइस डिस्कवरी रेंज में जाने वाला है। अब सबसे बड़ी बात जो है जिसको लोग इग्नोर कर रहे हैं या चैलेंज कर रहे हैं वो है ब्लैक रॉक। सो यहाँ पे ब्लैक रॉक ने अपना बिटकॉइन ई टी एफ तो करा ही लिया अप्रूव, बहुत सारे क्रिटिक्स और लोग यहाँ पे बातें कर रहे थे कि नहीं होगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, हुआ कुछ नहीं, ठीक है। और बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे आ, मैं बोलूँगा कि चैलेंज किया मार्केट को और मार्केट ने उनके साथ काफ़ी अच्छा नहीं किया। सो, ये यहाँ पे बेरिश होने का मतलब है आप 2022 में बुलिश थे। हमेशा ट्रेंड को रिस्पेक्ट करो, ट्रेंड को लोग रिस्पेक्ट करना नहीं जान रहे हैं। अगली बार से आप इस चीज़ को ध्यान रखोगे तो कम से कम आपका नुकसान नहीं होगा। सो, यहाँ पे इथीरियम की जो आखिरी डेट है वो एक्सपेक्टेड है कि मई तक का हम बोल सकते हैं कि लास्ट एक टारगेट मिला हुआ है, ब्लैक रॉक को मिला हुआ है सेवन्थ मंथ का, ठीक है। वरना मई में काफ़ी सारे वेनिक का है और आर ट्वेंटी वन इथीरियम शेयर्स का है यहाँ पे डेट, फिफ्थ मतलब मई मंथ में यहाँ पे लास्ट डेट है इथीरियम ई टी एफ अप्रूवल की। मुझे लगता है कि हो सकता है हो जाए, ना होगा तो ऑब्वियसली जो चालीस परसेंट का डिप आप वेट कर रहे हो वो बिल्कुल आपको मार्केट में आता दिख सकता है। बट उसकी वेट करते करते वेट मत करना पूरे मई तक की कि मैं वेट ही कर लेता हूँ <laughs> तो फिर अगर मई में अप्रूव हो गया तो ख़त्म आपके लिए बुल रन, आपके लिए कोई बुल रन नहीं होने वाला है। सो, काफ़ी सारे लोगों ने पिछली बार क्या गलती करी, जैसे मैंने बोला आपको ट्रेंड के बारे में, ये सब चीज़ें आपको सीखना और समझना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ कोई वीडियो आपने देख ली, उन्होंने बता दिया कि ये कॉइन ले लो और करोड़ोपति बन जाओगे, तो हो सकता है आपके एक कॉइन में कुछ अच्छा प्रॉफिट आपको हो भी जाए, बट अगर आप बेसिक्स खुद नहीं सीख रहे हो, समझ नहीं रहे हो चीज़ों को, तो आपको दिक्कत आने वाली है। सो ये था इथीरियम, इथीरियम नहीं सॉरी बिटकॉइन ईटीएफ अप्रूवल यहाँ पे हुआ था इस डेट पे, ठीक है। ईटीएफ अप्रूवल के बाद ना एक डंप आया, ये डंप कितने परसेंट का था? समवट अराउंड 22% का। यहाँ पे बियर्स बहुत खुश हो गए, लोगों ने अपनी बियरिश एनालिसिस देनी चालू कर दी कि हो गया काम, ये हो गया, वो हो गया, ठीक है। और लोग क्या करने लग गए, शॉर्ट करने लग गए। बट अगर आप ऑल ओवर ट्रेंड को देखोगे तो जो बियर्स हैं उनके पास सेलिब्रेट करने के लिए ना, ये थ्री डे टाइम फ्रेम की कैंडल है, वीकली पे कर लेते हैं इसको, उनके पास सेलिब्रेट करने के लिए एक दो हफ्ते ही रहते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो क्लियरली दिख रहा है कि ट्रेंड जो है वो पूरा अपसाइड का है। अगर इतने बड़े ट्रेंड में जहाँ पे बिटकॉइन आज नए ऑल टाइम हाई बनाई जा रहा है, अभी हम बात कर रहे हैं तो सेवेंटी वन सिक्स सिक्स वन पे चल रहा है, तीन सौ सत्तर परसेंट गेन में बॉटम से आपने अगर एक दस बीस परसेंट के मूव को शॉर्ट भी कर दिया तो व्हाट्स कूल अबाउट इट. जो लोग कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर चुके हैं, बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स हैं, बड़े बड़े अकाउंट्स हैं, उनको आता है, वो फ़ायदा बना लेते हैं और स्टॉप लॉस भी हिट हो जाता है तो उनको फ़र्क नहीं पड़ता। बट आप किसी को कॉपी करके रिवेंज TRADING मत करो। बहुत सारे लोग मैंने देखा है मार्केट में रिवेंज TRADING कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, बिटकॉइन ऊपर जा रहा है, जैसे ही ये क्रैश आ रहा है तो वो अच्छा मैंने नहीं कमाए पैसे, ले शॉर्ट करके कमाऊंगा। वो शॉर्ट आप इस टाइम पे ऐसे टाइम पे कर रहे हो जहाँ पे बिटकॉइन का टारगेट इतना ऊपर है, आप सोच ही नहीं सकते हो। तो ऐसा काम मत करो जहाँ पे आप शॉर्ट टर्म गेन्स के लिए लॉन्ग टर्म विजन को ख़राब कर लो, ठीक है। तो सारी चीज़ें बता रहा हूँ। इथीरियम ईटीएफ पे भी अगर आपको ऐसी चीज़ होती दिखे तो वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी और वहाँ पे शॉर्ट करने से अच्छा बाइंग की कोशिश करना। सो अब हमने सारी चीज़ों की बात कर ली। अब सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट जो है वो E I P four eight four four है और ब्लैक रॉक की पावर को इग्नोर आपको नहीं करना। अभी तो इथीरियम स्टार्ट भी नहीं हुआ है, बहुत सारे लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं कि हो गया ब्लो ऑफ टॉप आ गया। अभी कहाँ से आ गया भाई? जब तक आप मन में अपने सोचते रहोगे ब्लो ऑफ टॉप आ गया आ गया आ गया, आप सोचते रहो। जिस दिन जो लोग आज ये बोल रहे हैं ना कि ब्लो ऑफ टॉप आ गया है, ठीक है, सो वो लोग एंट्री लेंगे या टॉप पे वो होगा टॉप, तब हम वहाँ पे टॉप डिक्लेयर करेंगे, हम अपनी एग्जिट लेंगे because we were on time. अब बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स बड़े बड़े यहाँ पे TWITTER पे यूट्यूब पे डाल रहे हैं कि असली बुल रन चालू हो गया। हमारे लिए असली बुल रन भाई 2023 में चालू हो गया था। You all are late. So अगर आपको लेट नहीं होना नेक्स्ट टाइम से ट्रेंड्स पे, चार्ट्स पे और एक क्लियर विजन रखना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अब ये जो E I P, E I P four eight four four है, ये लेयर टू के लिए, तो लेयर टू पे हम खा, खा, खासा ध्यान दे सकते हैं, बट इस टाइम पे सबसे ज़्यादा नज़र मेरी एक ही लेयर टू ब्लॉकचेन पे है, दैट इज़ मांटा। मांटा को अगर आप देखोगे तो मांटा जो वैल्यूएशन वाइज है वो भी कम है काफ़ी सारे कॉइन्स, और एक नया कॉइन है। नए कॉइन्स पे मैं हमेशा ज़्यादा फोकस रखता हूँ। अगर आप देखेंगे मांटा को तो यहाँ पे फंड्स एंड बैकर्स में भी बड़े बड़े नाम आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि binance, ठीक है। तो मांटा में एक चीज़ आपको क्या ध्यान रखनी है कि मांटा का चार्ट कंपैरेटिवली न्यू है। ब्रेकआउट लेवल मैं आपको बताता हूँ three point seven two five dollars का। इसके ऊपर अगर हमें डेली में क्लोजिंग मिल गई ना दोस्त, तो यहाँ पे एक बहुत अमेजिंग पंप मुझे ऐसा लगता है मांटा में आने वाला है। इसके बाद ये चला जाएगा प्राइस डिस्कवरी रेंज में। सो मांटा पे आप पूरा पूरा ध्यान रख सकते हो। ऑब्वियसली आपको यहाँ पे जब आप ब्रेकआउट्स लेते हो तो थोड़ा सा कॉशियस रहना पड़ता है। जब डेली टाइम फ्रेम की मैं क्लोजिंग बोलता हूँ तो इसका मतलब ये नहीं होता आपको क्लोजिंग क्यों बोलता हूँ मैं। तो यहाँ पे आप देखोगे बहुत सारी कैंडल डेली टाइम फ्रेम में पास्ट में यहाँ पे ऊपर गई, बट क्लोज कोई भी नहीं हो पाई, विक बन के रह गई। तो विक में नहीं फंसना दोस्त, वरना इतना नीचे ड्रॉ डाउन आएगा। और यहाँ पे जब आप एंट्री ले रहे होते हो नए कॉइन्स पे या फिर किसी भी कॉइन पे आप एंट्री ले रहे हो तो एक स्ट्रैटेजी यूज़ करो, फिफ्टी परसेंट स्ट्रैटेजी। पहले हम फोर्टी थर्टी फोर्टी करते थे, अब हमने चेंज कर दिया अपनी स्ट्रैटेजी। फिफ्टी परसेंट का आपने ब्रेकआउट लिया, ठीक है, ब्रेकआउट पे आपने एंट्री ले ली, कैंडल क्लोजिंग की वेट करी, एंड मांटा मेरे हिसाब से अच्छा पोटेंशियल रखता है नियर टर्म में, शॉर्ट टर्म में। सो एक अच्छा ब्रेकआउट मैं एक्सपेक्ट करता हूँ। यहाँ से अगर मांटा निकल गया तो ये प्राइस डिस्कवरी रेंज में जाएगा, और प्राइस डिस्कवरी रेंज में जाने के बाद आप देख सकते हो कि काफ़ी अच्छे प्राइस हमें देखने को मिलेंगे। मैंने उस दिन एक वीडियो भी बनाई थी दो तीन दिन पहले कि नए कॉइन्स पे ध्यान दो, वहाँ पे चार्ट जो है वो छोटा होता चला जाएगा। अगर मांटा यहाँ पे पंप हो गया तो ये चार्ट आपको इस तरीके से छोटा होता दिखेगा। सो अपॉर्चुनिटीज़ हमेशा वहाँ हैं जहाँ कोई ध्यान नहीं दे रहा। पंप होते हुए कॉइन को मत पकड़ो, जो कॉइन पंप होने वाला है उसको पकड़ो। Three point seven two five dollars को मार्क कर लो, अपने ट्रेडिंग व्यू पे अलार्म लगा लो जैसे मैंने लगा रखा है। अगर ट्रेडिंग व्यू आपका प्रीमियम नहीं है, दिक्कत आ रही है, तो एक्सचेंज पे भी अलार्म लग जाएगा। अब यहाँ पे फोर आवर टाइम फ्रेम में अगर हम चीज़ों को देखें तो फोर आवर टाइम फ्रेम में मुझे बस अपने स्नाइपर से एक ही चीज़ चाहिए, मैं आपको बता देता हूँ। और यहाँ पे नियर टाइम में हमें ब्रेकआउट होता दिख सकता है। सो यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, <clears throat> हमारे इंडिकेटर की, कस्टम इंडिकेटर की बुलिश सिचुएशन, ठीक है। सो यहाँ पे मार्क कर लेते हैं और फिर देखेंगे कि प्राइस पे कैसा इंपैक्ट था। सो यहाँ पे अगर आप देखेंगे सो ग्रीन लाइन ने और रेड लाइन ने इस वाइट लाइन को क्रॉस कर दिया था, which is a bullish structure for us. और पास्ट में पीछे जो आपको पीछे की साइड पे क्लाउड दिख रहा है, इस क्लाउड ने भी हमारा साथ दिया, यानी कि गन पाउडर पूरा था। तो गन पाउडर ने साथ दे दिया, ऑसिलेटर ने साथ दे दिया, और मूव कैसा आया था, मूव आया था कुछ इस तरीके का। इसको पहले डिलीट कर देते हैं।
Let me just delete this. So आप देख सकते हो जहाँ मैंने आपको मार्क करके दिया था अपना स्नाइपर का बुलिश सिचुएशन, अगर आपने ये कैंडल भी स्विच कर दी होती, स्किप कर दी होती, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट 34% का पंप था। अब ऑब्वियसली प्राइस डिस्कवरी रेंज में जब चीज़ जाएगी तो ज़्यादा बड़ा पंप बनेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो एक बुल फ्लैग भी बनता हुआ और रेंज भी बन रही है। रेंज को मैं कई बार बोलता हूँ आपको कि जहाँ रेंज बनती दिखे यही है आपका मौका। कंसोलिडेशन में चीज़ों को पकड़ो, ये मत करो कि भागती हुई चीज़ को पकड़ने निकल गए। वो भागती हुई चीज़ कभी ना कभी कंसोलिडेट या कोई ना कोई पैटर्न बनाएगी, वहाँ पे आपको मौका मिलेगा। तो three point seven two five dollar पे ध्यान रखिएगा। मांटा पे कोई भी बात नहीं कर रहा है, नया कॉइन है, प्राइस डिस्कवरी में जाने वाला है और स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है। और यहाँ पे स्नाइपर आप आपको समझ आ गया है कि कैसा इंडिकेशन देना चाहिए। रेड लाइन ये ग्रीन लाइन के ऊपर चली जाए, ऑसिलेटर बुलिश हो गया। और यहाँ पे गन पाउडर जो है वो लोएस्ट लेवल पे है, यानी कि वॉलेटिलिटी मार्केट में बहुत कम है। तो ऐसे पॉइंट्स के बाद आता है एक बड़ा मूव जो कि मैं मांटा में एक्सपेक्ट करता हूँ। तो आज की वीडियो अगर आप देख रहे हो, आई होप आप मांटा पे मार्कअप लगा लोगे एंड आपको बहुत अच्छा पैसा तब बनेगा मार्केट में जब आप ये सोच लोगे कि बुल रन चल रहा है। बेवकूफ़ मत बनना पास्ट की तरह, वरना जैसे बिटकॉइन मिस हुआ है, एथीरियम मिस हुआ है, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिस हो जाएंगी। जिन लोगों को लग रहा है कि वो लेट हो गए हैं, अभी आप लेट नहीं हुए हो। अगर आप रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रैटेजी से काम करते हो, अगर आप कुछ फंड्स हाथ में रखते हो, हमेशा ऐसा करो कि अपने आप को चैलेंज करो। आप बहुत ज़्यादा बुलिश हो तो भी चैलेंज करो, थर्टी फोर्टी परसेंट पोर्टफोलियो हाथ में रखो, क्योंकि बियरिश भी तो हो सकती है ना मार्केट। ऐसे चैलेंज किया जाता है अपने आप को। अगर आप बहुत ज़्यादा बियरिश हो तो थर्टी फोर्टी परसेंट मार्केट में डाल भी लेना, वरना बियरिश होके यूएसडीटी हाथ में रख के या फिर स्टेबल कॉइन्स हाथ में रख के या पैसा बैंक में रख के क्रिप्टो में पैसा नहीं बनेगा। ओवरनाइट सक्सेस कुछ भी नहीं होती है। आई होप आपको वीडियो समझ आई होगी, पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो आप लाइक ज़रूर करेंगे, और अगर आप वीडियो पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं, चैनल पे नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मांटा पे रखिएगा ध्यान। और अगर आप देखना चाहते हो हमारे पास्ट की, अ, मैं बोलूँगा पास्ट के रिजल्ट्स, तो आप जाके देख सकते हो पास्ट के वीडियोस, आपको पता लग जाएगा कि किसने कौन से टाइम पे सही चीज़ बताई या नहीं बताई। मिलेंगे दोबारा, सी यू.